उत्तरबरदेश में अस्यों सीट की तयारी कर रहे हैं बिहार में 400 लोकसभा की तयारी कर दें जितना सैफ़ाई महोसों में खर्च किया उसका अगर 5% हम समझते हैं कि 5% रुपया अगर सैफ़ाई गाउं में जो वन्ची 100 सोसीत हैं उनकी उपर खर्च किया होता तो आज ये भी चमचमाते हुए सडकें होती इनके भी मकान बने हुए आवास ही दे होते रनबीर यादो उनके नाम से रनबीर पूर रखा गया है सैफ़ाई का पूरवा है सौव घर बंजारा है और सौव घर बंजारा अब ये देखिए कि ये जो है प्लास्टिक की बोरी का दरवाज अगर जूट बोलने है इसकी जाच करा ले कोई चुनोती देता हूं कोई भी समाजवादी पार्टी का डेलिगेट चला जाए उस गाउं में उसको यह असास हो जाएगा 20% मुसल्मान या ओट देता है समाजवादी पार्टी को जब विकास की बात होती है किसेदारी देने क कि बात होती है अखिलेज अपने विरादरी को देते हैं 1531 स्थाने में एक थाना चुल लीजिए आपको पता लग जाएगा के 17 हारे 19 हारे 22 हारे 2400 हारेंगे आज बैठक हो रही अभी फिर बैठक की डेट आचता है हो जाएगी अब देखते जिएगा यह बैठक करते करते चुना हो जाएगा एंकि बैठक कतम नहीं होगी आरजेडी कांग्रेस के लोगों ने धोखा दिया है विकास के मुख्यधारा से उनको अलग रखा है उन लोगों को बड़ी उमीद जगी है भारती समाझ पाड़ी से जब वो सुन रहे हैं कि भाई एक नेता आ रहा है जो हमारी बात कर रहा है अभी एक दिन मैं गया था सैफ़ई जैसे गाउं जो अखिलेश जी के घर के बगल में उनके पिता जी मानने मुलाइम सिंग जी के भाई थे प्रमुखते रनबीर यादो उनके नाम से रनबीर पूर रखा गया है सैफ़ई का पूरवा है सौ घर बंजारा है अब ये देखिए कि ये जो है प्लास्टिक की बोरी का दरवाजा है पुवाल का इनका घर है एक दो घर नहीं है सौ घर है सबकी फोटो हमने खिचवाई है और आप चुनवती देते हैं कि इसके चाय किसी भी गूगल पे डाल दीजिए आपको सफ़ई का रनबीर पूर गाउं का आपको मिल जायेगा ना रस्ता है ना सवचाला है ना नाली है ना घर है ये इसी तीन की है तो ऐसे लोग आप समझे कि ये विचारे कैसे जीवन यापन कर रहे हैं ये विकास की बात करते हैं लोग जितना सैफ़ई महोसों में खर्च किया उसका अगर पांच पर्षेंट हम समझते हैं कि पांच पर्षेंट रुपया अगर सैफ़ई गाओं में जो वन्ची सोसीत हैं उनके उपर खर्च किया होता तो आज ये भी चमचमाते हुए सड़के होती इनके भी मकान बने हुए आवास ही दे होते इनके आवास बने होते तो ये दिखते तो ये वों प्रिकास के साथ नहीं रहते हैं यही बंजारा समाज के लोग समझे की 80,000, 90,000, 60,000, ओट एक एक परलियामेंट में समझवादी पार्टी को देते हैं लेकिन उसके एवज में क्या मिलता है पलास्टिक डाल करके रहो विकास की बात मत करो तो ये विकास से जो दूर हैं लोग चायो कांग्र की सरकार रही हो चाय बसपा की सरकार रही हो चाय सफा की सरकार रही है अब उनको विकास के मुक्यधारा से जोड़ा जा रहा है तो अब वो लोग हम लोगों की साथ खड़े हो रहे हैं नेता जी पहले समाजवादी पार्टी के साथ में थे आपके पुराने दोस्त हैं और क एक सोचालिस क्रोड जो अवादी उसी में सब लोग हैं, पचीस क्रोड जो अवादी यूपी के उसी में उन लोग भी हैं, सवाल वहां ये खड़ा होता है कि छोड़ने न छोड़ने का नहीं, विकास की मुख्य धारा में अपनी जाती के अलामत सभी जातीयों को छोड़ क्य में उसको यह असास हो जाएगा, हम लोग गए, हम आये तो फिर मैंने भेजा, हमने का कैमदा लेके जाओ फोटो खीचो, तो जो वहां बरतमान प्रधान है बालमिकी जी, वो खुद गए, उन्होंने स्विकार किया, उन्होंने स्विकार किया, इनकी माली हलत खराब, इनके लोगों के साथ सवतेला व्यवहार हुआ है, उससे लोग तंग आ करके उप करके लोग, सब लोग इन्डिये के साथ भाग रहे हैं, लगातार यहां पर भी बैठे के होती हैं, बसपा के लोग जोईन कर रहे हैं, सुभासपा, समाजवादी पॉर्टी के तमाम लोग तूट करके आ रहे हैं, वजह है क्या बताते जब आपके पास आते हैं, अभी जैसे आपके आने के पहले 15 मिन पहले एक सज्जा नायत थे, सपा के राश्टी सुची थे, उन्दोंने जो अपनी पीर्या बताते बताते यहांक से उनके आंसु आ गया, कि सहाब वहां जाके गेट प बाची थे, इतना प्रभावी थे, इतना प्रभावी थे, कि उहां से बढ़िया थे यहीं है, हमने उनकी दुखती भी नवज पर थोड़ा हाथ रखा, तो उन्दोंने कहा कि नहीं सही कह रहा है, हमको 20% मुसल्मान या ओर देता है, समाजवादी पार्टी को, जब विकास क की बात होती है, हिसेदारी देने की बात होती है, तो अखिले जी अपने विरादरी को देते हैं, 1531 स्थाने में एक थाना चूल लीजिए, आपको पता लग जाएगा, तो वो खुद कहा कि नई सहाब, हम इस पास से दुखी हैं, आप दुखी हो तो वहां क्यों हो, जब हम उसकी दवाई करते हैं, ठीक हो जाओ गए? और कुछ लोगों को लेके जाना है, जिस दिन आपके स्क्रीन पर आएगा तब नाम, ये रास्ता सुभास्पा पार्टी सो होकर गुजर करके जा रहा है, अपने जॉइन किया, तमाम लोग दीरे-दीरे करके जॉइन कर रहे हैं, बीजेबी, अब असल में लोग हम से मिल ल अब उन्हें के साथ चले जाते हैं, जाके मिलवा के, अब फिर उदर से लवट के फिर लखना हुआ जाते हैं, आज इंडी आइलाइन्स की बड़ी बैठक है, और सीट बटवारों के लिए कर बात हो रही है, अब ये हिंदी पट्टी की बात की जाए, पांच राजियों मे 24 में चुनाओ भी हो, 80 सीटों के दावा कर रही है, कॉंग्रेस, समाजवादी पार्टी भी कर रही है, आपस में कुछ कॉंफ्लिक्ट हमेशाद दिखाई देता रहा अब इतक है, आप क्या मानते हैं, आगे क्या होने वाला है, 17 हारे, 19 हारे, 22 हारे, 24 हो हारेंगे, आज बै बैठक की डेट आचता है हो जाएगी, अब देख लेजिएगा, यह बैठक करते करते चुना हो जाएगा, यह बैठक कतम नहीं होगी, इंडिया एलाइंस में क्या सेंदमारी कर ली है आपने, बहुत मजबुती से, कितने घटक दला रहे हैं, अब नाम नहीं बताएंगे, इतना जान लिजिए कि बड़ी संक्या में लोगों को इधर जल्द ही, जियों मुहिम सुरू होगी, अभी दरवाजा बंद है, जियों खुलेगा, तो आप धड़ाग से सब को हिला देंगे, पूरवान चली कैसी तैयारी, क्योंकि लगातार आप वहाँ वर्क करते रहें, जमीनी इस्तर पर, और गाओं-गाओं मैंने खुद देखा है, जाकर करके वर्क कर रहें, जमीनी इस्तर पर क्या महूल है, क्योंकि जब से BJP जोईन कर ली है, तो कई बारे बात होता है, जब बढ़ता है, तो जमीनी इस्तर पर नहीं पहुच पाता, लेकिन आप लोग करदोई में कारिकरम किया था, मैं दिविया पूर विधान सभाव रहिया में कारिकरम किया था, पस्षिमांचल में जो कारिकरम हो रहे हैं, पाँच हजार, साथ हजार, आठ हजार, दस हजार, ऐसे लोग जूट रहे हैं, अपने पैसे संसाधन से, हमारी यादत है कि हम साध बिदान सब्सक्राइब आपकी आवाज को प्रेस के सामने हम आपकी आवाज को जनता और नहताओं के सामने हम रखेंगे और लड़ाई लड़ेंगे जो मुद्दों की बात हम करते हैं मुद्दों को लेकर के विदान सब्सक्राइब के अंदर हम उसको लड़ते रहते हैं जिसकी आवाज उन्हां तक पहुँची हुई है तो वो लोग खोशते रहते हैं कि नेताय आ जाए तो उनके साथ हम लोग भी उटे है जो बटेगा तो फिर मांगा जाएगा बटते रही हैं तो का मांगा जाए अभी कुछ अपनी तरफ से क्या मानते हैं कितनी सीटों कर रहे हैं बिहार में चालिसों लोग सुभा की तयारी करते हैं नहीं करते हैं नहीं करते हैं तो नहीं करते हैं उन्प्रकास राजबर जी से बात हो रही थी साफ कोर से बता दिये, लाश्ट में बड़ा मैसेज दिया, 80 सीटों की तैयारी है और 40 सीटों की तैयारी बिहार में और राइस इना हिल्स का रास्ता उत्तर प्रदेश और बिहार से ही गुजर करके जाता है तमाम जमीनी मुद्धों पर भी बात हुई, कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा और जुड़े रहिएगा 4PM News Network के साथ ब्राउन रिपोर्ट के लिए मैं हुशेतेच कांथ कैमरा परसन शुबम के साथ दन्यवाद